नमस्कार, मैं हूं पल्लवी सिंह और आप देख रहे हैं i news India. Bahujan Samaj party की प्रमुख mayawati ने कांग्रेस और bjp पर जमकर निशाना साधा। mayawati ने bjp और कांग्रेस को सत्ता से उखाड़ फेंकने का आह्वान करते हुए आरोप लगाया कि दोनों पार्टी की गलत नीतियों के कारण देश बर्बादी के मुकाम पर है। उन्होंने कहा कि दलितों को अभी तक उनके अधिकार नहीं मिले हैं। शहर के राजकीय इंटर कॉलेज के मैदान में सपा बसपा गठबंधन की चुनावी रैली को संबोधित करते हुए उन्होंने कहा कि अधिकांश राज्यों के लंबे समय तक कांग्रेस पार्टी की सरकार रही, लेकिन गरीबी और बेरोजगारी अभी तक खत्म नहीं हो पाई। mayawati ने कहा कि कांग्रेस के बाद केंद्र की सत्ता में आई भारतीय जनता पार्टी भी और सरकारों की तरह ही उनके नक्शे कदम पर रही, जिससे rss वादी, पूंजीवादी और जातिवादी को बढ़ावा मिला। बसपा प्रमुख ने कहा कि bjp ने पिछले लोकसभा चुनाव के दौरान किए गए वादों में से एक चौथाई वादे भी पूरे नहीं किए हैं। प्रधानमंत्री द्वारा पूंजीपतियों की चौकीदारी से किसान परेशान है। bjp जातिवादी, पूंजीवादी और संप्रदायवादी नीतियों से दलितों, पिछड़ों और अल्पसंख्यकों का भला नहीं कर रही है। mayawati ने कहा कि सरकारी नौकरियों में आरक्षण का कोटा पूरा नहीं किया गया है। ऐसे ही तमाम खबरों से जुड़े रहने के लिए बने रहे i news india के साथ। धन्यवाद।